Hello students, welcome to great study, आज हम पढ़ेंगे past continuous tense, past indefinite tense का क्या rule है, किस तरह से active sentences होंगे, किस तरह से passive sentences होंगे, वो आपको मैं बहुत अच्छे से करवा चुक हूँ अपनी पिशली वीडियो में, तो मैंने आपको एक बात बताई थी, किसी भी category का sentence होगा, किसी भी tense में, किसी भी category का sentence होग किसी भी tense का passive sentence हो, या किसी भी tense की, किसी भी category का sentence हो, रूल आपका सेम रहता है, subject, helping word, main word, और object, subject क्या होता है, रामसीता गीता, helping work क्या होती है, is, has, have, यह आपके helping work होती है, main work क्या होती है, खाना पेना, उठना, बैटना, और बाकि sentence में आपका जो भी बसता है, वो क्या होता है, आपका object होता है, तो हर tense की category में आपको यही rule for follow करना है, और passive sentences में भी आपको यही करना है, ठीके, तो जो past continuous sentence है, उसके helping work होती है, वो क्या होती है, was और वर, was लगता है single के साथ, और वर लगता है, plural के साथ, और जो main work होती है, उठना, बैटना, खाना, पीना, उसमें वर में क्या लगेगी, ing लगेगी, तो he, see, it, I, निहाल, नैना, निहारिका, राहूल, गीता, इन सब के साथ, I क साथ, was लगेगा, बाकी, we, they, those, plural के साथ, क्या लगेगा, वर लगेगा, तो आपको पता चल गया, past continuous tense के helping verb क्या है, was है, और वर है, और जो main work है, उठना, बैटना, खाना, पीना, उसके साथ, वर में ing लगेगा, आई, एको sentences देखते हैं, और अपने doubt किलियर करते हैं, मैं बाजार जा रही थी, तो rule क्या कहता है, पहले subject होता है, फिर was word होता है, फिर word में ing होता है, और बाकी sentence में जो भी बच्चा कुछा पार होता है, उसे हम object में ढाल देते हैं, तो I was going to the market to, क्या है, एक preposition है, जो purpose को दिखाता है, मैं कहा जा रही थी, बाजार जा रही थी, to, एक infinitive भी है, जब to के बाद कोई भी verb होती है, खाना पी ना उठना बैठना, तो जो verb होती है, वो first form लगती है, यह आपको पता है, ठीक है, नय बाजा नहीं जा रही थी, जब negative sentences होंगे, तो was word के साथ not आएगा, चाहिए वो किसी भी tense की category का होगा, rule सेम रहेगा, affirmative sentences में भी negative sentences में भी, और interrogative sentences में भी, और interrogative plus negative sentences में, सेम रूल रहेगा, ठीक है, आपको बैस एक tense अच्छे से सीख लीजिए, समतलो आपके हर tense के लिए हो गए, ठीक है, तो I was not going to the market, क्या मैं बाजार जा रही थी, अब देखो ये, शुरुवात में जब क्या से शुरू होगा, तो कि इसी भी tense की, जिस tense का होगा, उसकी helping वरवाएगी, तो was I going to market, क्या मैं बाजार जा रही थी, क्या मैं बाजार नहीं जा रही थी, कौन सी category का sentence है, ये है, इंटेरोगेटी प्लस negative sentence, क्या शुरुवात में है, तो आपको पते हैं क्या करना है, तो was I not going to the market, क्या मैं बाजार जा रही थी, आपना इसमें वैसे भी कर सकते हो, जैसे हमने past indefinite tense में क्या था न, did not, तो आप यहां पर was not भी कर सकते हो, was not I going to the market, क्या मैं बाजार नहीं जा रही थी, और जैसे यहां पर क्या है, was I not, वैसे आप did not वाले में भी कर सकते हो, did I not, ऐसे भी कर सकते हो, was not को सा past continuous tense में हम कैसे storytelling करेंगे, यह एक छोटी सी लड़की है, नैना, जो अपने बारे में बता रही है, उसमें कल क्या क्या, कल सुबा मैं बाजार जा रही थी, ठीक है, past continuous tense, रही थी, रहा था रहे थे, मैं अकेली थी, यह क्या है, state of being है, मैं अकेली थी, वो कुछ कर नहीं रही एक sentence यह है, बाजार जा रही थी, और दूसरा sentence मैं अकेली थी, यह state of being है, यहाँ पर आपका जाने का काम हो रहा है, तो कल सुबा मैं बाजार जा रही थी, आपको पता है, रूल आपको पता है, हर sentence में क्या होगा, yesterday morning, I was going to the market, मैं बाजार जा रही थी, yesterday morning को आप sentence के end में भी लिख सकते हो, पहले subject भी लिख सकते हो, subject, I was going to the market yesterday morning, ऐसे भी कर सकते हो, I was alone, मैं क्या थी, अकेली थी, past में जब आपको state of being बिताओगे, मैं अकेली थी, मैं कमरे में थी, मैं उदास थी, तब आप बोलोगे, I was alone, देखो यहां पर कोई भी वर में आई एंजीनी है, क्या है यह, state of being है, इसलिए यहां पर वाज वर का यूज हुआ है, present tense में जैसे हम इसमर का यूज करते हैं, वो कमरे में है, आज बारिश है, आज धूप है, गर्मी है, वैसे ही past में भी हम state of being के लिए हम वाज का आ रही थी, इसलिए में पैदल चर रही थी, यह past continuous tense के चारो sentence है, affirmative sentence है, एक negative sentence है, मगर गाड़ी एक भी नहीं आ रही थी, आपको लगेगा past continuous tense का negative sentence है, मगर जब sentence में एक भी का sense होगा, एक भी लड़के ने मुझसे बात नहीं कर रहा था, एक भी गाड़ी नहीं आ रही थ एक भी लड़का नहीं बोर्ड रहा था आपको sentence के पीछे से रहा था होगा आप लोगों आपको लगेगा कि यह past continuous sentence का negative sentence है इसको negative sentence की तरह सॉल्व करो was not करके लगाओ नहीं जहां पर जिस sentence में एक भी का सेंस होगा वहां पर but not a single और उसके बाद कार होगा लड़का होगा जो भी होगा वहां पर आपको वैसे लिखना है तो धूप बहुत जादा हो रही थी धूप क्या है एक non living thing है इसलिए हम यहां पर इट का या करते हैं इट वाउस सद्धू सद्धू अन्य हम भी की सेंस में करते हैं और क्या करते हैं वहाँ जादा करते हैं तो धूप क्या होरी थी बहुत जादा हो रही थी I was waiting for a कार में गाड़ी का इंतिजार कर रही थी देखो आपको पता लग जया है कि मैने जो आपको पता है कि रूल के रहेगा सेम रहेगा देखो सब्जेक्ट आई फिर हेल्पिंग वर वाज फिर में वर वेटिंग आप आई एंजी लगाएगा क्योंकि इसमें पास्ट कंटुनियर और वाज मुए वाज में इसलिए नहीं लोगारा आपको इस तरह से जोवाज में वांबर वाज में वाज में था ती जाम पीछे मुड़कर देख रही थी कि गाड़ी आ रही है या नहीं subject कौन है I है ना और मैं क्या कर रही थी बार बार देख रही थी looking है ना word में क्या आएगे आई एंज आएगी तो I was looking back मैंने पीछे मैं पीछे देख रही थी again and again बार बार के लिए हम बुलेंगे again and again to see देख रही थी that की the car was coming or not की गाड़ी आएगी या नहीं जब इस टाइप के sentence हुँगे मम्मी आएगी या नहीं पापा आएंगे या नहीं फोन आएगा या नहीं तो इस टाइप के sentence को इसी तरह से solve करेंगे या के लिए हम और का यूज़ करेंगे मैंने देखा दो लड़किया मेरे पीछे से आ रही थी यह वो भी पैदल आ रही थी इसमें देखो पहला वाला sentence है मैंने देखा यह past लड़किया मेरे पीछे से आ रही थी यह past continuous tense का है तो एक ही sentence में दो category के sentence यूज़ हुए मैंने आपको एक narration करना प्रजंत में जब पास्ट में आपको सोचोगे और वह सोचा...को कि आपको सोच ना टोसी पास्ट में ऐगा वाँ पर हेलपिंग टोसे आप ए soutंड को Voilà बेदेदेश जहेँ आपस्ट में थे हैं जाते को वह एड्ड बीन हो जाएगा मैंने आपको बताया था, तो देखो इस एक sentence में दो category के sentence आ रहे हैं, मैंने देखा दो लड़किया मेरे पीछे से आ रही थी, तो एक sentence जो है, मैंने देखा past indefinite tense का है, और दूसरा sentence किसका है, past continuous tense का है, अगर आप चाहो तो इसे narration करके कर सकते हो, इसे narrate कर सकते हो, नहीं तो आप अपने directly से बोल सकते हो, तो मैंने देखा, I saw, मैंने आपको एक बात बताई थी, कि आप किसी भी tense की category में, अगर sentence को solve करोगे, तो rules सबका एक जस रहता है, subject होता है, helping verb होती है, main verb होती है, और object होता है, मगर ये दो category ऐसी हैं, जो past indefinite tense और present indefinite tense, इन दोनों में helping verb यू लगता है, और वहाँ पर present indefinite tense में does or do लगता है, बस ये दो ही ऐसे हैं, जिन में helping verb यूज नहीं होती है, तो I saw, मैंने देखा, two girls were coming from behind me, आप इसको work के साथ भी कर सकते हो, और बीना work के भी कर सकते हो, समझ में आ जाएगा, कि आप क्या बोलना चाहते हो, मैंने देखा, कि दोनों लड़कियों के साथ बजार चली गई, ये कॉनसेटेंस का सेंटेंस है, past indefinite tense का सेंटेंस है, पर past continuous tense के sentence के end में क्या होता है, रहा था रही थी, ठीक है, तो ये कॉनसेटेंस का सेंटेंस है, past indefinite tense का, उसमें क्या लगती है, helping verb नहीं लगती है, जो affirmative sentences होते हैं, subject, word क second form plus object, फिर के लिए हम क्या conjunction यूज करते हैं, then का, ठीक है, फिर मैं, then I went to, to क्या है, एक preposition है, जो purpose को दिखाता है, to, कहां चली गई, to the market, then क्या लगाया है, हमने फिर के लगाया, फिर subject, I, और फिर word की second form, क्योंकि या पर helping verb तो लगती नहीं है, I went, मैं चली गई, कहां, to the market, market चली गई, किसके साथ, के साथ, वीद, मैंने साथ, दोज मैंने, उन, टू गर्ल्स, उन दो लड़कियों के साथ, मैं बाजार चली गई, मैं उमीद करती हूँ, कि इस चोटी से स्टोरी से, आपका past continuous tense, जो है, एकदम कीलियर हो गया होगा, तो मैं आपको सिरी पैत, इत सारे tense हैं, या इतनी सारी category हैं, हर tense के अंदर, आप बिल्कुल confused मर्तो, आप एक काम कीचिए, आप किसी भी tense का, जैसे past tense में हो, या किसी भी, आप past tense का एक tense है, जैसे past indefinite tense, इसको एक बार अच्छे से देख लो, जो इसमें जो रूल फॉलो होंगे, अगर आपको एक tense अच सब में रूल एक जैसा ही होता है, इसलिए बस helping verb, उस helping verb के according, जो वहां की main verb होती है, उस वो change होती है, वहां पर आपको tension नहीं लेना है, बिर्कुल भी, एक tense को आप अच्छे से clear कर लो, समझ लो, आपको हर tense clear हो गया है, ठीक है, thank you for watching this video, वीडियो पसंद आई हो, तो वीड subscribe करें और मुझे यूँ ही support करें, फिर मिलते हैं नेक्स वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखें, take care, bye bye